नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का इस ऑनलाइन चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो इस ऑनलाइन इंस्टीट्यूट में आप सभी को सामान्य विज्ञान या फिर विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक वाइज प्रश्न श्रृंखला आपको प्राप्त हो रही है, जो कि आपके आने वाले सभी प्रकार के एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण होंगे। तो एक एक प्रश्न आप बिल्कुल ध्यान से देखते चलिए। साथ ही मित्रों, जो भी चैनल से पहली बार जुड़ रहे हो या फिर जिन मित्रों ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो आप लोग चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करिए। पीछे की वीडियो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी आपको रिलेटेड टॉपिक की वीडियो चाहिए होती है। <clears throat> पहला प्रश्न है आज का, निम्न में से कौन हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग होता है? तो हमारे शरीर का सबसे दृढ़ भाग दंतवल्क या इसी का एक अन्य नाम होता है इनेमल। तो ये नाम आपने प्रायः सुना होगा इनेमल नाम से। तो आपको दंतवल्क पूछ दे या फिर इनेमल पूछ दे, ये दांत के शिखर पर होते हैं, अत्यधिक कठोर होते हैं, सफ़ेद कलर के और चमकीले होते हैं, ठीक है। इनका निर्माण मुख्य रूप से कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम फास्फेट से होता है। तो इसको भी आप जानते रहिए, ये काफ़ी या कह सकते हैं शरीर का सबसे कठोर भाग यही होता है, इनेमल या फिर दंतवल्क। बी आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे मजबूत मांसपेशियां कहाँ पाई जाती हैं? तो जबड़े में, जबड़े में इतनी मजबूत मांसपेशियां होती हैं कि किसी वस्तु, भारी वस्तु को उठाने की क्षमता भी इनमें होती है। तो ए आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है, आपको सुमेलित करना है सूची एक को सूची दो से और सही विकल्प का चयन करना है। तो आप लोग भी आंसर करते चलेंगे। तो उरोस्थि, उरोस्थि का संबंध है स्टर्नम से। जत्रुक, इसका संबंध है क्लेविकल से। इसके बाद आपका ये कॉलर बोन हो गया, नी कैप, ठीक है, हमारे जो घुटने पे होता है जो कैप की तरह जानु फलक, इसका संबंध होता है पेटेला से, ठीक है। और स्कंध फलक, इसका संबंध होता है स्कैपुला से। बेसिकली ये इन्हीं के विशेष नाम होते हैं, जैसे उरोस्थि का नाम होता है स्टर्नम, ठीक है, इसका नाम ये होता है, जानु फलक का पेटेला, और इसका नाम ये होता है, सॉरी जानु फलक का हाँ पेटेला होता है, और स्कंध फलक को हम स्कैपुला बोलते हैं। तो ये इनके इंग्लिश में नाम है बेसिकली, ठीक है। तो इसको भी आप जानते रहिए, प्रश्न आपका कैसे भी पूछ सकता है। तो ए का फोर हो गया, सी का वन, बी का वन, सी का टू और डी का थ्री। तो डी आपका हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला प्रश्न है, आपको पुनः देख लीजिए, सुमेलित करना है, अस्थियां हैं और उनके नाम हैं।
तो ब्रेस्ट बोन या इसी को बोलते हैं उरोस्थि, ठीक है। थोड़ा सा देख लीजिए, नाम थोड़ा सा चेंज करके दे दिया है, तो बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ब्रेस्ट बोन या उरोस्थि स्टर्नम से संबंधित है, स्टर्नम इसका नाम होता है इंग्लिश में। वहीं पर कॉलर बोन या इसी को बोलते हैं जत्रुक, इसका संबंध होता है क्लेविकल, इसका इंग्लिश में नाम होता है। नी कैप या इसी को बोलते हैं जानू फलक, पैटेला से संबंधित है। और शोल्डर बेल ब्लेड या फिर स्कंध फलक, इसका संबंध होता है स्कैपुला से। तो बिल्कुल आपका यहाँ पर सी हो जाएगा राइट आंसर, ठीक है। तो बिल्कुल पिछला प्रश्न आप देख लेंगे, तो इसका हिंदी और इंग्लिश में दोनों नाम आप देख लीजिए। तो प्रश्न आपका कैसे भी पूछ सकता है। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? तो ये पाचन तंत्र से संबंधित प्रश्न है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन या फिर छोटी आंत में अधिकांश जो डाइजेशन होता है इसी भाग में होता है। और एक बात जान लीजिए कि पचे हुए भोजन का अवशोषण भी यहीं से होता है। पचे हुए भोजन का अवशोषण भी यहीं से होता है, ठीक है। भोजन का पाचन या कह सकते हैं कार्बोहाइड्रेट का पाचन हमारे मुख से, मुख गुहा से प्रारंभ हो जाता है और बड़ी आंत तक चलता रहता है। प्रोटीन के पाचन के बारे में अगर पूछे तो प्रोटीन का पाचन जो है हमारा है आमाशय से प्रारंभ होता है, इसको भी आप जानते रहिए। तो यहाँ पर आपका सी हो गया राइट आंसर। तो पाचन सबसे अधिक डाइजेशन और अवशोषण किस भाग में होता है बिल्कुल आपको पता होना चाहिए। ये सारे फैक्ट काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो एक एक फैक्ट आप बिल्कुल ध्यान से देखते चलिए, आप लोग भी आंसर करते चलिए। वीडियो के अंत में ज़रूर आप स्वयं को एनालाइज किया करिए कितने प्रश्न आपके सही हो पाए। अगला प्रश्न है, लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करता है? तो लार स्टार्च, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट के स्टार्च का पाचन करता है, यानी भोजन को भोजन को गीला करना, भोजन की लुगदी बनाना ताकि उसे आसानी से निगल सके। लार में एंजाइम होता है एमाइलेज, ठीक है, दो एंजाइम होते हैं, टायलिन और एंजाइम और एमाइलेज होता है। बिल्कुल ये दोनों नाम आपको पता होना चाहिए। इस एमाइलेज एंजाइम का कार्य क्या होता है? यह स्टार्च को शर्करा में ब्रेक करता है, ठीक है, शर्करा में या सुक्रोज में ये तोड़ता है। इसके अलावा लार में लाइसोजाइम नामक एंजाइम्स भी होता है जो भोजन के साथ आए हुए जीवाणुओं को नष्ट करता है। लाइसोजाइम, ये भी नाम आप याद रखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। सारे प्रश्न आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो लार में पाया जाने वाला एमाइलेज एंजाइम स्टार्च को शर्करा में ब्रेक करता है और लाइसेज नामक एंजाइम भोजन में जो जीवाणु होते हैं उनको नष्ट करने का कार्य करता है।
अगला प्रश्न है आपका कथन और कारण दिया गया है। कथन देख लीजिए पहले कि मानव शरीर में यकृत या लीवर वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, बिल्कुल सही है आपका। कारण देख लीजिए, यकृत दो महत्वपूर्ण वसा पाचक एंजाइम उत्पन्न करता है। तो यकृत वसा पाचक एंजाइम उत्पन्न नहीं करता है, बल्कि यकृत आपका पित्त रस, ठीक है, बाइल, ये इसका स्रावण करता है, जो कि आपका गॉल ब्लेडर या पित्ताशय में एकत्रित रहता है और यही आपका जो होता है वसा के पाचन में सहायता करता है। तो इसमें कोई वसा पाचक एंजाइम उत्पन्न नहीं करता है, तो आपका बी कारण आपका गलत है, कथन सही है। तो इस तरह से आपका सी हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। अगला प्रश्न है, एंजाइम होते हैं, एंजाइम क्या होता है? तो एंजाइम आपका एक बायो या फिर जैव उत्प्रेरक होते हैं जो जैव रासायनिक क्रियाओं को, जैसे हमारा भोजन का डाइजेशन हो गया, उनकी गति को बढ़ा देते हैं। तो एंजाइम मूलतः क्या होते हैं? तो एंजाइम मूलतः आपके प्रोटीन से इनका निर्माण होता है एंजाइम्स का। और प्रोटीन बेसिकली आपका नाइट्रोजन या कह सकते हैं अमीनो अम्ल, ठीक है, के संश्लेषण के द्वारा होता है प्रोटीन का निर्माण, और इस प्रोटीन से निर्माण होता है एंजाइम का। फिर देख लीजिए अगला प्रश्न है, एंजाइम है। तो एंजाइम आपका एक प्रकार का प्रोटीन होता है। फिर अगला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सा एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तन करने को प्रेरित करता है? तो जाइमेज नामक एंजाइम ग्लूकोज को इथेनॉल में परिवर्तित करने को प्रेरित करता है। ग्लूकोज मतलब आपका हो गया सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ सिक्स। तो जाइमेज की उपस्थिति में आपका बनता है इथेनॉल। इथेनॉल मतलब हो गया आपका C two H five O H, ethyl alcohol, ठीक है, प्लस आपका कार्बन डाइऑक्साइड। तो आपका ए हो जाएगा बिल्कुल सही आंसर। अगला प्रश्न है, जैविक सिस्टम या फिर लिविंग सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज या कैटलिस्ट करने में उत्तरदायी पदार्थ होता है। तो बिल्कुल आपका एंजाइम्स होते हैं जो जैव रासायनिक क्रियाओं को तीव्र कर देते हैं। तो बहुत से जो प्रोटीन होते हैं, कार्बोहाइड्रेट होते हैं और वसा होते हैं, इनको सरल अणुओं में परिवर्तित करने की क्रिया एंजाइम के द्वारा ही संपन्न होती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है?
तो यकृत आपकी मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि होती है, आपको ये भी पता होना चाहिए। यकृत जो है शरीर की अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है। इसके अलावा ग्लूकोज के अतिरिक्त मात्रा को ग्लाइकोजन के रूप में, ग्लाइकोजन के रूप में वसा, ग्लाइकोजन के रूप में एकत्रित करता है। वसा के पाचन में सहायक होता है। तो यकृत हमारे शरीर का अत्यंत महत्वपूर्ण भाग है, ठीक है। तो यकृत का कार्य होता है अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करना। इसके अलावा यह बाइल या फिर पित्त रस का उत्पादन करता है। रक्त प्लाज्मा के कुछ प्रोटीन का उत्पादन ग्लाइकोजेनेसिस, जिसमें ग्लाइकोजन का निर्माण होता है ग्लूकोज से, सॉरी ग्लाइकोजन, ठीक है ना, ग्लाइकोजन। इसके अलावा रक्त में अमीनो अम्ल का नियमन हो गया, विषाक्त जो अमोनिया है इसका यूरिया में परिवर्तन, ये सभी कार्य लीवर के होते हैं, यकृत के होते हैं। तो ये हो गया आपका यकृत के बारे में जितनी भी बातें, तो बिल्कुल इनको आप याद रखेंगे, ध्यान रखेंगे इनको। अगला प्रश्न है, लिपिड्स का पाचन निम्न में से कुछ की उपस्थिति में होता है। तो यहाँ पर हमारे भोजन सामग्री में जो लिपिड्स होते हैं ये सरल वसा यानी ट्राइग्लिसराइड्स के रूप में होते हैं। तो लिपिड्स के पाचन के लिए लाइपेज नामक एंजाइम जो है सबसे महत्वपूर्ण होता है, इसको आप पहले जान लीजिए। लिपिड्स को वसीय अम्लों और मोनोग्लिसराइड्स में तोड़ने का कार्य करते हैं। तो पित्त में आपका कोई एंजाइम नहीं होता है, फिर भी यह लिपिड्स के पाचन और अवशोषण में सहायक होता है, पित्त अम्ल, ठीक है। तो यहाँ पर आपका एक और दो सही है, पेप्सिन से कोई मतलब नहीं, पेप्सिन जो है प्रोटीन का पाचन करता है, ठीक है। पेप्सिन आपका प्रोटीन का पाचन करता है, इसको भी आप जानते रहिए। तो पित्त अम्ल और लाइपेज ये दोनों लिपिड्स के पाचन का कार्य करता है। अगला प्रश्न है और आज का अंतिम प्रश्न है कि मानव तंत्र में निम्न में से कौन सी एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो ट्रिप्सिन, टॉयलिन और पेप्सिन ये तीनों आपके पाचक एंजाइम्स होते हैं। इनका स्राव क्रमशः अग्नाशय, ट्रिप्सिन का स्राव अग्नाशय से होता है, लार ग्रंथि से टायलिन नामक पाचक एंजाइम का स्रावण होता है, वहीं पर पेप्सिन नामक पाचक एंजाइम का स्रावण आमाशय से होता है, ठीक है। ये आमाशय से हो गया, ये आपका लार से इसका स्रावण होता है और ट्रिप्सिन का स्रावण अग्नाशय या फिर पैंक्रियाज से होता है। अग्नाशय आपका शरीर का एकमात्र मिश्र ग्रंथि के रूप में जाना जाता है, क्योंकि ये हार्मोन और एंजाइम दोनों का स्रावण करते हैं। थोड़ा सा आप और जान लीजिए, यहीं पर ट्रिप्सिन जो होते हैं एक पेप्टाइड होता है जो पेप्टाइड्स को तोड़ने का कार्य करते हैं। टाइलिन जो होता है आपका ये एंजाइम लार में पाया जाता है, जो स्टार्च या फिर उसी को हम मंड बोलते हैं, इसको तोड़ने का कार्य करते हैं और माल्टोज और डेक्सट्रिन में परिवर्तित कर देते हैं। ठीक है, गैस्ट्रिन आपका एक हार्मोन होता है, ये कोई एंजाइम्स नहीं है बल्कि गैस्ट्रिन आपका एक हार्मोन होता है जो कि आमाशय में जी जी सेल से, ठीक है, आमाशय में जी सेल से इनका स्रावण होता है और ये ग्रहणी द्वारा मुक्त होते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये सभी जानकारियाँ अच्छी लगी होगी। तो इसी तरह की महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आपको अगले वीडियो में पुनः प्राप्त होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।